वेलकम टू वर्ल्ड लवर्नेस आज हम आपको इंडियन आर्मी की उस आर्टिलरी गन के बारे में बताएंगे जिसने पाकिस्तानी आर्मी को कर्गी लुद में घुटने टेकने पे मजबूर कर दिया था ये है इंडियन आर्मी द्वारा इस्तमाल की जाने वाली बोफोर्स गन जिसे होबिट्स HF77 के नाम से भी जाना जाता है इसे स्विडेन की बोफोर्स कमपनी के द्वारा बनाया गया है इंडियन आर्मी ने इस गन की 410 यूनिट को 1986 से 1992 के बीच में खरीदा था ये एक 155 mm औ और 49 कलीबर की टोड आर्टिरली गन है इस गन का टोटल वजन 11500 केजी है और बात करें इसके रेटा पायर की तो ये गन 4 राउंड को 9 सेकेंड में और 6 राउंड को 25 सेकेंड में फायर करने में सक्षम है वो फोर्स गन की मैक्समाम फायरिंग रेंग 24 किलमेटर है इस गन की सबसे खास बात यह है कि इस गन को पहाड़ी इलाकों में आसानी से डेप्लॉय किया जा सकता है इस गन को ऑपरेट करने के लिए लगबग 9 लोगों की आवस सकता होती है इसका इस्तमाल सबसे पहले इंडियन आर्मी के द्वारा करगी लुद्ध में किया गया था जैहिंद झाल